इस वीडियो में हम जवाहर नवोदय विद्यालय के मॉडल प्रैक्टिस सेट वन के बारे में बात करने वाले हैं। इस वीडियो में हम देखेंगे reasoning के टॉप 50 क्वेश्चन। आप इन क्वेश्चनों को ध्यान से देखिए और इनका उत्तर बताने की कोशिश करिए, ये आपके एग्जाम में आ सकते हैं, इसलिए हमने टॉप 50 क्वेश्चन लिए हैं। तो चलिए क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने है, बताइए कि इसका उत्तर क्या होगा। देखिए, बताइए कि इसमें आपका आंसर कौन सा राइट होगा। तो देखिए, अगर हम इसका आंसर देखें तो इसका ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल राइट आंसर होगा। क्यों होगा? क्योंकि इसको आप देखिए गिनेंगे तो वन टू थ्री फोर, फिर उसके बाद five six seven eight nine ten eleven, मतलब इसमें इलेवन है। इसमें देखिए कितना है, तीन दो पाँच, पाँच तीन आठ, दो दस ग्यारह, और इसमें देखिए इसमें है पाँच पाँच तीन आठ, आठ दो दस ग्यारह, लेकिन इसमें देखिए इसमें है पाँच पाँच तीन आठ, तीन ग्यारह एक बारह, मतलब इसमें एक ज़्यादा है, इसलिए आपका दूसरा विकल्प बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो चलिए भाई, दूसरा क्वेश्चन आपके सामने है, बताइए इसका उत्तर क्या होगा। तो देखिए अगर हम ध्यान से देखें तो इसका पहला ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा। कैसे होगा? देखिए इसमें जो एक लाइन खींचकर, एक लाइन खींचकर उसके बाद एक तीर लगा के दो लाइन खींची गई है, तो ये तीर जो है ये गोले की तरफ खींची गई। इसमें भी देखिए वही किया गया और इसमें भी ध्यान से देखिए तो ये गोले की तरफ, लेकिन इसमें देखिए इसमें गोले के उस तरफ खींची गई, ये देखिए ऐसे किया गया है, इसलिए आपका पहला ऑप्शन बिल्कुल सबसे अलग है और पहला ऑप्शन आपका राइट होगा। ठीक है, तो चलिए भाई तीसरे नंबर का उत्तर बताइए कि इसमें कौन सा ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर होगा, जल्दी से आप बताएंगे। चलिए भाई अब देखते हैं, इसमें अगर ध्यान से देखिए तो आपका तीसरा विकल्प बिल्कुल सही होगा। क्यों? क्योंकि देखिए इसमें आंखें जो है इसकी गोल है, इसमें भी गोल है, इसमें देखिए चौकोर थोड़ा सा अलग है, बाकी ये सभी में गोल है। देखिए तो इसलिए आपका तीसरा ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ चलते हैं। तो चलिए भाई क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखते हैं, इसमें बताइए कौन सा विकल्प आपका राइट होगा, जल्दी से बताएंगे क्वेश्चन नंबर फोर में। तो ध्यान से देखिए तो इसका ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल राइट आंसर होगा। क्यों होगा? क्योंकि देखिए पहले में बड़ा सर्कल, फिर अंदर छोटा सर्कल, फिर रेक्टेंगल है, फिर अंदर छोटा रेक्टेंगल, फिर ट्रायंगल है, फिर अंदर ट्रायंगल है, लेकिन इसमें क्या है, बाहर इसका स्क्वायर है, अंदर क्या है, ट्रायंगल है, इसलिए ये ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, पांचवा नंबर बताइए इसमें कौन सी reasoning सही होगी। तो अगर हम ध्यान से देखें तो आपका तीसरा विकल्प बिल्कुल सही होगा। क्यों होगा? देखिए इसमें एक दो बार है, इसमें भी एक दो बार है, इसमें भी एक दो बार झुकाव है, इसमें देखिए तीन बार है। ठीक है, और इसका जो वक्र जो है ये बाहर की ओर हो रहा है। ठीक है, तो इसलिए आपका तीसरा विकल्प बिल्कुल राइट आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए और बताइए इसका कौन सा विकल्प राइट होगा। देखिए ध्यान से देखिए तो आपको समझ में आ रहा होगा कि इसमें आपका दूसरा विकल्प बिल्कुल राइट हो जाएगा। ठीक है, कौन सा विकल्प? दूसरा विकल्प। आप समझ गए होंगे कि क्यों दूसरा विकल्प इसका राइट होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं। सात में जल्दी से बताएंगे इसका उत्तर क्या होने वाला है। तो ध्यान से देखिए, तो अगर इसको हम ध्यान से देखें तो इसका, तो चलिए भाई सातवां नंबर बताइए। तो अगर इसको हम ध्यान से देखें तो इसका ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर एट की तरफ चलते हैं। चलिए भाई क्वेश्चन नंबर एट बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा। सेम यही चीज़ किस ऑप्शन में स्थित है तो बताइए। तो ध्यान से देखिए तो इसका ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए भाई क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं, बताइए कि इसमें कौन सा ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा। ध्यान से देखिए और बताइए कि सेम यही चीज़ कहाँ है। तो अगर हम इसको देखें तो ये ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, इसमें कौन सा विकल्प बिल्कुल राइट होगा। ध्यान से देखेंगे तो आपका ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल राइट आंसर होगा। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। चलिए भाई बताइए कि इसमें कौन सा ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट होगा। जल्दी से बताएंगे यहाँ पर क्या रख दें कि ये पूरा हो जाए। ठीक, तो बताइए, तो इसमें आपका ध्यान से देखने पर हमें ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल राइट आंसर लग रहा है और यही इसका उत्तर होगा। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, बारह में बताइए कौन सा विकल्प आपका राइट होगा। जल्दी से बताएंगे क्वेश्चन नंबर बारह में इसमें आपका कौन सा विकल्प राइट होगा। तो देखिए इसमें आपका बारह का ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, चलिए भाई क्वेश्चन नंबर तेरह बताइए कि तेरह में कौन सा ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा। तो देखिए तेरह का ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, क्वेश्चन नंबर चौदह जल्दी से आप बताएंगे इसका उत्तर क्या होने वाला है। क्या इसमें जोड़ दें कि ये पूरी आकृति बन जाए, तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल राइट आंसर होगा। चलिए भाई क्वेश्चन नंबर पंद्रह की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए और बताइए इसमें कौन सा विकल्प बिल्कुल राइट होगा। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब चलिए भाई सोलह बताइए कि इसमें इसके बाद क्या आएगा। ध्यान से देखिए और बताइए कि इसमें कौन सा ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा। उत्तर आपके सामने दिए गए हैं, बताइए इसमें क्या भरा जाएगा। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, चलिए इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्रह।
चलिए भाई बताइए क्वेश्चन नंबर सत्रह में कौन सा उत्तर सही होगा? क्वेश्चन नंबर सत्रह में तो देखिए इसमें आपका option number one right answer हो जाएगा। ठीक, समझ रहे हैं कैसे होगा। चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर अठारह पर देखते हैं, ये भी बिल्कुल आसान है। क्वेश्चन नंबर अठारह में आपका तीसरा विकल्प बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन बताइए इसमें कौन सा उत्तर होगा। इसका विकल्प आपको ऊपर दिया गया है। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है ना, नाइनटीन, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का देखिए तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर देखते हैं। ठीक है, ट्वेंटी बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा। ये सब काफ़ी सिंपल है, तो ट्वेंटी में आपका फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, ठीक है ना। चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पे पहुंच गए। ट्वेंटी वन बताइए कि इसमें कौन सा उत्तर आपका सही होगा। तो ट्वेंटी वन का अगर हम ध्यान से देखें तो आपका पहला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, मतलब इसका जो उल्टा आकृति बनेगा वो पहला ऑप्शन होगा। ठीक, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखिए, ट्वेंटी टू में आपका तीसरा ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। Question number twenty three, twenty three में बताएंगे कि कौन सा ऑप्शन आपका राइट होगा। ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री ध्यान से देखिए तो इसमें आपका फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी फोर देखिए, ट्वेंटी फोर में कौन सा उत्तर होगा। ट्वेंटी फोर में आपका ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल राइट आंसर होगा। चलिए भाई ट्वेंटी फाइव देखिए, जल्दी से बताइए ट्वेंटी फाइव में आपका कौन सा विकल्प सही होगा। Twenty five, twenty five, twenty five को अगर हम ध्यान से देखें तो इसका फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए इसके बाद आगे क्वेश्चन देखते हैं। ट्वेंटी सिक्स नंबर जल्दी बताइए भाई इसमें कौन सा उत्तर आपका बिल्कुल राइट होगा। ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स में कौन सा विकल्प सही होगा। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी सेवन बताइए, ट्वेंटी सेवन में कौन सा आंसर आपका राइट होगा। ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन बताइए भाई, ट्वेंटी सेवन में कौन सा ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा। तो देखिए ट्वेंटी सेवन में अगर हम ध्यान से देखें तो आपका ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी एट देखिए, ट्वेंटी एट बताइए जल्दी से कि इसमें कौन सा विकल्प आपका राइट आंसर होने वाला है। ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट इसमें देखिए अगर हम बहुत ध्यान से देखें, ये कागज़ मोड़ने वाला है, इसको खोलेंगे तो ये खुलेगा ऑप्शन नंबर फोर। ठीक, तो ट्वेंटी एट का ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी नाइन देखिए भाई, ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन का हम ध्यान से देखें तो ट्वेंटी नाइन का ऑप्शन नंबर कौन सा सही होने वाला है। ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन, तो इसका ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, थर्टी का बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा। चलिए इसका ऑप्शन दिखाते हैं।
ये है तो ट्वेंटी ट्वेंटी अच्छा थर्टी है ना, थर्टी का आपका तीसरा ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, चलिए भाई इसके बाद देखते हैं थर्टी वन। थर्टी वन में आप बताइए कौन सा आंसर सही होगा, जल्दी से बताएंगे। थर्टी वन में, थर्टी वन, तो थर्टी वन का अगर हम ध्यान से देखें तो आपका पहला ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। थर्टी टू बताइए भाई, थर्टी टू, थर्टी टू में आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा, जल्दी से बताइए, जल्दी से। थर्टी टू में, थर्टी टू, थर्टी टू में आपका तीसरा ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। थर्टी फोर देखिए, थर्टी फोर बताइए, थर्टी फोर में आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा। अच्छा अभी थर्टी थ्री बाकी है क्या, थर्टी थ्री में आपका फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, चलिए थर्टी फोर में देखिए, थर्टी फोर का आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा, जल्दी से दिमाग लगाइए और बताइए। थर्टी फोर में आपका फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए थर्टी फाइव, थर्टी फाइव में बताएंगे कौन सा उत्तर बिल्कुल सही होगा। थर्टी फाइव में आपका फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं। थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का बताएंगे कौन सा उत्तर सही होगा। थर्टी सिक्स का ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल राइट आंसर होगा। ठीक, थर्टी सेवन का ऑप्शन नंबर फोर होगा। ठीक, चलिए भाई इसके बाद आगे क्वेश्चन देखते हैं। चलिए थर्टी एट नंबर का उत्तर आप बताएंगे, थर्टी एट का क्या होगा। थर्टी एट का ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, थर्टी नाइन का देखिए, thirty nine, thirty nine, thirty nine कौन सा विकल्प सही होगा, जल्दी से बताइए। तो इसको हम ध्यान से देखें तो आपका दूसरा ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। फोर्टी का देखिए, चालीस नंबर में कौन सा ऑप्शन बिल्कुल राइट होने वाला है, तो चालीस का आपका फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए अगला question, forty one, forty one number में देखिए आपका कौन सा विकल्प सही होगा। फोर्टी वन में आपका कौन सा विकल्प सही होने वाला, तो आपका तीसरा ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा। फोर्टी टू में देखिए, फोर्टी टू, फोर्टी टू में कौन सा ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा। फोर्टी टू, फोर्टी टू में आपका कौन सा ऑप्शन राइट होगा। फोर्टी टू में आपका पहला ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। ठीक, चलिए फोर्टी थ्री में, फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन बताइए कौन सा ऑप्शन राइट होगा। इसका ऑप्शन ऊपर दिया गया है।
तो 43 में आपका कौन सा विकल्प सही होगा? आपका पहला ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। 44 देखिए, 44 में कौन सा ऑप्शन सही होगा? 44 में भी आपका पहला ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए 45 नंबर देखते हैं। 45 में बताइए कौन सा उत्तर सही होगा। 45 नंबर में कौन सा ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा? तो 45 का आपका तीसरा नंबर क्वेश्चन, तीसरा नंबर ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं भाई। 46 नंबर बताइए कौन सा विकल्प सही होगा। 46, 46 बताइए। तो अगर हम ध्यान से देखें तो आपका दूसरा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, 47 नंबर देखिए भाई, 47 नंबर में आपका कौन सा विकल्प सही होगा? तो 47 नंबर में आपका दूसरा ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, चलिए 48, 48 बताइए, 48 जल्दी से बताएंगे, 48 का उत्तर क्या होगा? 48 का आपका पहला ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए लास्ट 49 का बताइए और 50 का, 49 और 50, 49 का आपका सेकंड ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद हम देखते हैं 50 नंबर, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन आपका पहला ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आपको reasoning आती होगी, हम ये जानते हैं। अगर आपको किसी भी चैप्टर में कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट कीजिए, आपको समझाया जाएगा, पढ़ाया जाएगा। ठीक है, और ये आपकी प्रैक्टिस के लिए, इसलिए मैंने दो चार छः क्वेश्चन आपको बताया विस्तार से। उसके बाद हमने आपको डायरेक्ट बताया कि जल्दी जल्दी इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा। ठीक है, अगर आपको समझने में प्रॉब्लम हुई हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, ताकि अगले वीडियो में आपको पूरा विस्तार से हर एक reasoning का सोल्यूशन दिया जाए। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।